गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सीखेंगे फ्लावर्स बनाना। मैंने कुछ अलग अलग तरीके के फ्लावर्स बनाए हैं पेपर से, तो वह अभी हम मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हमें बनाना है। तो आगे हम कंटिन्यू वही करेंगे कि हमें कैसे बनाना है। हमने ये कुछ पेपर्स लिए हुए हैं जो मैंने पहले से ही कट करके रखा हुआ है बराबर। तो हम इसको कैसे कट फोल्ड करेंगे, हमने इसको ऐसे फोल्ड किया, फिर ये हमने इस कॉर्नर से इस कॉर्नर को मिलाया, उसके बाद हमने इसको ये कॉर्नर को ऐसे मिला दिया, उसके बाद हमने इसको ऐसे कर दिया। उसके बाद हम इसको कट करेंगे। आप पहले पेंसिल से भी कर सकते हो, निशान लगा सकते हो, जो भी आपको शेप चाहिए। जैसे हम पहले ये वाली शेप बनाएंगे, तो मैंने इसको पहले ड्रॉ कर लिया और हम इसको अब कट कर रहे हैं। इसको हमने ऐसे कट किया और ये वाला हमने ऐसे कट कर दिया। तो हम देखेंगे कि हमारा ये इस तरह का ये फ्लावर बन गया जो हमने ये वाला बनाया हुआ है। ठीक है, तो अब हम दूसरा सीखेंगे। दूसरा हम ग्रीन पेपर से सीखेंगे। इसको भी मैंने फोल्ड करके रखा हुआ है। इसको हमने ऐसे फोल्ड किया, उसके बाद इसको भी ऐसे फोल्ड किया, उसके बाद हम इसको थोड़ा सर्कल कर लेंगे। सर्कल हमेशा ऐसे करना ताकि शेप अच्छी आए। उसके बाद हम इसको ऐसे गोलाई में काट लेंगे और हम ये वाली शेप बना लेंगे। ठीक है, तो हमारी ये वाली शेप भी आ गई। हम इसको, हमारे पास दो शेप आ चुकी है, अब तीसरी शेप सीखेंगे। इसको हमने ऐसे फोल्ड किया, इसको हमने ऐसे फोल्ड किया, इसको ऐसे फोल्ड किया, इसको ऐसे फोल्ड कर दिया। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे कट करेंगे और एक ऐसे कट करेंगे, तो ये हमारी इस तरह की शेप आ जाएगी। तो आज हमने तीन फ्लावर सीख लिए। ठीक है, ये तीसरा हो गया। अब हम ये वाला बनाएंगे। तो ये वाला कैसे बनाएंगे, इसको हमने ऐसे फोल्ड किया, इसको फोल्ड किया, इसको हमने ऐसे फोल्ड कर दिया, उसके बाद ऐसे फोल्ड कर दिया। ये हमने क्या किया कि बहुत छोटा कर दिया, तो अब इसको हम ऐसे गोलाई से काट देंगे।
काट दिया। उसके बाद ये हमारी शेप बन गई कुछ इस तरह। आप इसको ऐसे ऊपर करके भी लगा सकते हैं तो इस, इसमें बहुत अच्छा आ, बहुत अच्छे से आ, इसका पिक्चर्स आ जाएगी और आप इसको अपने कोई भी ग्रीटिंग कार्ड पे लगा सकते हो, कोई भी फ्लावर्स बना सकते हो, कोई भी कार्ड बना सकते हो, उस पर आप ये फ्लावर्स लगा सकते हो। तो ये आप बना के दिखाना मुझे। Thank you.